दोस्तों आपको फेमस बॉलिवूड कॉमेडी फिल्म खिचडी दी मूवी तो याद हो की राइट। इस फिल्म में हंसर के किरदार ने जितनी जानफू की थी उतने ही गहरी छाप छोड़ी जैशरी पारेक की भूमिका ने मूवी में जैशरी का रोल एक्ट्रस निमीशा वखारिया ने निभाया है कई लोगों को मालूम नहीं है कि निमीशा ने अपने करियर की शुरवात 2005 में टीवी सीरीज इंस्टेंट खिचडी में एक नौकराने की भूमिका निभा करती थी जैशरी के किरदार के अलावा अगर निमीशा के किसी और फिर्मस करेक्टर की बात करे तो लोग इने टीवी सीरीज बाप बहु और बेए में चारूब आलात उशार भायानी के रोल में भी खूब पसंद किया करते हैं हाला कि अगर निमीशा के सबसे जबर्दस करदार को देखें तो कई लोगों के लिए वो तेनाली राम में अम्मा का रोल होगा जी हाँ, सब पर आने वाले मशूर शों तेनाली राम में निमीशा ने तेनाली की अम्मा का करदार निभाया था इस रोल का सबसे बड़ा चैलेंज है था कि इसमें निमीशा को बिना बोले अपनी कॉमिक टाइमिंग और एक्स्प्रेशन से डायलोग डिलेवरी करनी थी सोचे कॉमेडी शो के हिसाब से कितना मुश्किल रहा होगा लेकि निमीशा ने इसे वक्खो भी निभाया वैसे आज निमीशा वक्खारिया का जन दिन भी है निमीशा को लेकर कई लोगों को लगता है कि निमीशा अंडरेटेड एक्ट्रेस है जितने पहचार उने मिलनी चाहिए जो मुकाव वो डिसर्फ करती है वो उने मिला नहीं है आप इस बारे में कितने सहमत है कमेंट करके ज